Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So आज हम डिस्कस करेंगे about an important topic of redemption. तो रिडम्पशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Redemption of Preference Shares के बारे में we will be discussing. और जिन लोगों को Redemption of Preference Shares बहुत ही डिफिकल्ट चैप्टर लगता है, ये वीडियो देखने के बाद आपको Redemption of Preference Shares के जितने भी बेसिक्स है सारे के सारे क्लियर भी हो जाएंगे और वो बेसिक से रिलेटेड आपको क्या-क्या चीज़ें याद रखनी है वो भी हम रिवाइज करने वाले हैं। तो लास्ट तक देखते रहे और इसी से आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि आपको क्या-क्या चीज़ें एग्जाम में पढ़ के जानी है और क्या-क्या चीज़ों के ऊपर आपको फोकस, फोकस करना है ताकि Redemption of Preference Shares जो है वो टॉपिक में आपके जो सिली एरर्स होते हैं, सिली मिस्टेक्स होते हैं वो नहीं हो। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे रिडम्पशन की, रिडम्पशन का सिंपल मतलब होता है रीपेमेंट। तो आपको अभी बेसिक चीज़ें बताता हूँ, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन वो वो चीज़ें हम ध्यान रखेंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। तो अगर हम इस चैप्टर के सेक्शन की बात करें तो सेक्शन कौन सा है इस चैप्टर का? सेक्शन है 55, 55 सेक्शन इंडियन कंपनीज एक्ट 2013, ठीक है। इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 का सेक्शन कौन सा है, बिकॉज ऐसे सारी चीजें आपको ऑब्जेक्टिव्स में पूछी जाती है। तो सेक्शन 55 इंडियन कंपनीज एक्ट 2013, वो आपको बेसिकली पहले चीज याद रखनी है। हम सभी को पता है कि दो टाइप के शेयर्स होते हैं, इक्विटी एंड प्रेफरेंस, एंड इस चैप्टर में हम डिस्कस करते हैं Preference Shares का रिडम्पशन कैसे होता है। तो कोई भी कंपनी अगर रहेगा तो वो Preference Shares मैक्सिमम 20 इयर्स तक रख सकता है। इसका मतलब कि Preference Shares जो है कुछ टाइम के बाद रिडीम्ड हो जाएंगे। कोई भी कंपनी Preference Shares जो है वो इरिडीमेबल Preference Shares नहीं इशू कर सकता। इसके लिए Preference Shares हमेशा रिडीम्ड होते हैं। और अगर हम Preference Shares के, अ, ओवरऑल बेसिक चीज़ की बात करें तो आपने देखा होगा हमेशा ऐसे दिया होता है 9% Preference Shares, लेकिन आपने कभी भी ऐसा नहीं देखा होगा कि 9% इक्विटी शेयर्स। ऐसा क्यों? बिकॉज 9% Preference Shares जो भी है उनको फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड मिलने वाला है, लेकिन जो भी इक्विटी शेयर्स होते हैं उनको फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड नहीं मिलता है। That is why equity share holders को हम ऑर्डिनरी शेयर कैपिटल के बेसिस पे भी जानते हैं। अगर हम अभी बेसिक चीज़ देखें इस चैप्टर की, तो इस चैप्टर में जो लेवल्स ऑफ क्वेश्चन है उसके ऊपर डिस्कस करते हैं। अगर हम लेवल ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो सबसे पहला जो लेवल ऑफ क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से या इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट है वो है फ्रेश इशू गिवन। अगर आपको क्वेश्चन में फ्रेश इशू दिया रहेगा, फ्रेश इशू का मतलब जो भी आप इक्विटी शेयर्स इशू करते हो उसकी वैल्यू आपको डायरेक्टली क्वेश्चन में दी है। अगर आपको डायरेक्टली क्वेश्चन में वैल्यू दी है तो फिर ये आपका फर्स्ट टाइप होता है, इसको हम कहते हैं टाइप 1। ठीक है, ध्यान से बेसिक चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे तो फिर आपको पढ़ने में काफ़ी इजी जाएगा और मैं आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड करूंगा कौन से वर्किंग नोट्स कैसे बनते हैं।
सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट है हमारा फ्रेश इशू नॉट गिवन। अगर बीच बीच में स्किप करोगे, बीच में से भाग जाओगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा। फ्रेश इशू नॉट गिवन, ठीक है, फ्रेश इशू नॉट गिवन जो है वो हमारा होता है टाइप टू का। हम एक एक छोटे छोटे पार्ट्स में मैं आपको वीडियो देने वाला हूँ और उसमें मैं सारी चीज़ें बताऊंगा फ्रेश, फ्रेश इशू गिवन और फ्रेश इशू नॉट गिवन में कैसे हमको करना है। और इन दोनों केस पे आपको प्रिपेयर करनी पड़ती है बैलेंस शीट। तो आपको क्या प्रिपेयर करनी है, बैलेंस शीट भी आपको प्रिपेयर करनी पड़ती है। तो these are the two types of levels of this topic and that is fresh issue given type one, fresh issue not given type two. तो अभी बेसिक चीज के बारे में डिस्कस करते हैं कि अगर सबसे पहली चीज हम देखें तो जब भी आप रिडम्पशन करते हो तब आपको एक रिजर्व को क्रिएट करना पड़ता है एंड दैट रिजर्व का नाम होता है कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। ध्यान रखना, जिसको हम शॉर्ट में क्या कहते हैं, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं सीआरआर। तो अगर आपने कोई भी लेक्चर्स कॉलेज में अटेंड नहीं किए हैं, अगर आपको लगता है कि लास्ट मोमेंट में मुझे क्या पढ़ना है, ये सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करें, आपका सब कुछ रिवाइज भी हो जाएगा। जिन लोगों को ऑलरेडी आता है उनका रिवाइज हो जाएगा, जिन लोगों को ये कुछ पता नहीं है, इसलिए सारी चीज़ें आपके लिए बेसिक है। कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, तो कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व जो है वो आपको क्रिएट करना पड़ता है और वो कैसे क्रिएट होता है उसके लिए भी फॉर्मूलाज होते हैं और वो फॉर्मूला के बेसिस पे हम कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व को क्रिएट करते हैं। अब सबसे पहले आपको एक फॉर्मूला याद रखना है। अगर आपके पास कोई भी नोट्स नहीं है तो साइड बाय साइड आप नोट्स प्रिपेयर कर लेना। फॉर्मूला होता है फेस वैल्यू ऑफ रिडम्पशन। क्या होता है formula? Face value of redemption minus fresh issue. जो भी आपका फ्रेश इशू है वो आप यहाँ पे लेंगे और माइनस कर लेंगे। ध्यान से, फेस वैल्यू ऑफ रिडम्पशन का मतलब होता है यहाँ पे आपको प्रेफरेंस शेयर्स की वैल्यू लेनी है। और दूसरी चीज आपको ध्यान रखनी है, प्रेफरेंस शेयर्स की जो भी वैल्यू हम लेंगे that will be fully paid up, that will not be partly paid up, because partly paid up preference shares cannot be redeemed. तो इसीलिए partly paid up preference shares को हम रिडीम नहीं कर सकते, तो हमें उनको फुल्ली पेड अप करना, कन्वर्ट करना पड़ेगा और इसीलिए फुल्ली पेड अप ही हमको यहाँ पे लेना है। इधर कोई भी प्रीमियम आपको नहीं लेना है। इसमें से आपको फ्रेश इशू की वैल्यू माइनस करनी है, तो जो भी आपकी इक्विटी शेयर्स की वैल्यू पैराग्राफ या एडजस्टमेंट्स में दी होगी, जो आपने फ्रेश इशू किया है वो लेना है। क्वेश्चन का फ्रेश इशू इसमें बहुत लोग लेके गलती कर देते हैं, तो आपको क्या करना है, इस वैल्यू में से ये फ्रेश इशू की वैल्यू जब आप माइनस करोगे तब आपको वैल्यू मिलेगा सीआरआर का। CRR is created out of divisible profits. तो जैसे ही आपने सीआरआर क्रिएट कर लिया, वैसे आप अभी सेकेंड स्टेप में जाओगे। सीआरआर कहाँ से क्रिएट करना पड़ता है? सीआरआर हमें क्रिएट करना पड़ता है डिविजिबल प्रॉफिट्स में से। अभी हम डिस्कस करेंगे कौन से वैल्यूज या कौन से प्रॉफिट्स आपको याद रखने हैं डिविजिबल प्रॉफिट्स। देखो दो टाइप के प्रॉफिट होते हैं, एक होता है डिविजिबल प्रॉफिट और दूसरा होता है नॉन डिविजिबल प्रॉफिट। अगर हम डिविजिबल प्रॉफिट की बात करें तो डिविजिबल प्रॉफिट मतलब ऐसा प्रॉफिट जो डिविडेंड देने के लिए यूज होता है, और नॉन डिविजिबल प्रॉफिट मतलब ऐसा प्रॉफिट जो हम डिविडेंड देने के लिए यूज नहीं कर सकते। तो rule of Indian companies act ये कहता है कि आप जब सीआरआर को क्रिएट करते हो तो सीआरआर क्रिएट करने के लिए आपको कौन सा प्रॉफिट यूज करना है, डिविजिबल प्रॉफिट्स यूज करना है। अभी डिविजिबल प्रॉफिट्स में मैं आपको लिस्ट देता हूँ। डिविजिबल प्रॉफिट में सबसे पहला प्रॉफिट आता है हमारा जनरल रिजर्व। नेक्स्ट हमारा प्रॉफिट होता है P and L, that is called profit and loss account. Next और एक कभी कभी आपके क्वेश्चन में आता है that is called dividend equalisation reserve, तो ये भी आपको याद रखना है। This three are divisible profits which we will be considering for CRR. अभी कुछ हमारे नॉन डिविजिबल प्रॉफिट्स होते हैं। नॉन डिविजिबल प्रॉफिट्स में सबसे पहला आता है आपका सिक्योरिटीज प्रीमियम, दूसरा हमारा आता है CRR, CRR is also a non divisible profit, और तीसरा हमारा आता है कैपिटल रिजर्व। वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन आपको ये तीन चीज़ें मेजर याद रखनी है बिकॉज ये सारी चीज़ें आपके पेपर में नॉर्मली देखने मिलती है। तो सीआरआर अगर आपके क्वेश्चन में है, सिक्योरिटीज प्रीमियम अगर आपके क्वेश्चन में है, तो ये सारे रिजर्व्स हम लोग सीआरआर क्रिएट करने के लिए यूज नहीं करेंगे because that is non divisible profits, और हम सिर्फ डिविजिबल प्रॉफिट्स से ही सीआरआर को क्रिएट करते हैं। ये बेसिक इंग्रेडिएंट है जो इस चैप्टर से रिलेटेड आपको याद रखना है, बिकॉज ये सारी चीज़ें याद रखोगे तो question solving will be very much easy for you. तो सबसे पहले आपको सीआरआर कैलकुलेट करना है, दूसरी चीज़ आपको डिविजिबल प्रॉफिट्स क्वेश्चन में देखना है और उसके बेसिस पे आपको क्या करना है, उसके बेसिस पे आपको डिविजिबल प्रॉफिट्स को यूज़ करके सीआरआर क्रिएट कर लेना है। और अगर हम बेसिक एंट्रीज की बात करें, देखो बेसिक एंट्रीज कौन सी होती है वो भी मैं आपको डिस्कस करवा देता हूँ। फिर, फिर हम क्या करेंगे, हर हम एक एग्जाम्पल भी देखेंगे ताकि उससे भी आपको आइडिया आ जाएगा। तो एक दो तीन वीडियोस आपको मिलेंगे अभी रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स पे, ताकि आपकी बेसिक चीज़ें जो है वो क्लियर हो पाए। देखो हमने चार स्टेप आपको याद रखने हैं और ये चार स्टेप वाइज पढ़ोगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। पहला स्टेप होता है आपका रिडम्पशन ड्यू, ठीक है। इसके बाद भी कुछ एंट्रीज होती है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आपको याद रखना है रिडम्पशन ड्यू। अभी ये रिडम्पशन ड्यू क्या है, देखो वीडियो थोड़ा लेंदी होगा लेकिन आपको थोड़ा सा समझने के लिए काफ़ी अच्छा जाएगा, और जिनको कुछ भी नहीं आता है वो ये वीडियोस भी अगर देख के जाएंगे तो आपके बहुत सारे क्वेश्चंस पेपर में अटेम्प्ट हो जाएंगे। देखो अगर रिडम्पशन ड्यू की अगर हम बात करें तो एंट्री होती है preference share capital account debit. अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो आप इसको लिख लेना, preference share capital account debit फिर होता है premium on redemption of preference shares account debit, ठीक है, यूजुअली प्रीमियम होता है। टू क्या होगा entry, to preference share holders account, to preference share holders account. Amount कैसे लिखने का हम नेक्स्ट सेशन में सीखेंगे, पहले आप बेसिक एंट्री सीख लेना। स्टेप वन हमारा होता है रिडम्पशन ड्यू, तो जो भी परसेंटेज आपके क्वेश्चन में दिया रहेगा वो परसेंटेज हम यहाँ लिखेंगे एंड ये एंट्री नंबर वन हम कर लेंगे। फिर हम स्टेप नंबर टू में जाएंगे। स्टेप नंबर टू हमारा क्या होता है, स्टेप नंबर टू हमारा होता है एडजस्टिंग प्रीमियम का। तो जो भी आपका प्रीमियम रहेगा, जो आपका प्रीमियम अभी आपने यहाँ पे कुछ प्रीमियम लिखा है, यहाँ पे कुछ प्रीमियम लिखा है, यही प्रीमियम का अमाउंट हम यहाँ पे लेंगे और हम जर्नल एंट्री करेंगे। तो सेकेंड एंट्री हमारा क्या होगा, एडजस्टिंग प्रीमियम का। आप अभी एडजस्टिंग प्रीमियम जनरल रिजर्व से कर सकते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस से कर सकते हैं, या अगर दोनों रिजर्व लेने हैं तो दोनों रिजर्व लेना पड़ेगा अगर हमारा, अ, प्रीमियम का अमाउंट थोड़ा बड़ा है तो। तो आपका एंट्री क्या होगा, जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, या हम प्रॉफिट एंड लॉस भी ले सकते हैं, profit and loss account debit to premium on redemption of preference shares. तो क्या होगा entry, general reserve account debit, profit and loss account debit, अगर दोनों में से एक भी लिया तो भी चलेगा, to premium on redemption of preference shares. ये आपका सेकेंड स्टेप होने वाला है, that will be your second step. अभी हम जाएंगे हमारे स्टेप नंबर थ्री में। तो जो आपका स्टेप नंबर थ्री है that will be creating C R R. तो सी आर आर आपको क्रिएट करना है। सी आर आर मैंने अभी आपके साथ बात की, सी आर आर हम किस में से क्रिएट करेंगे, सी आर आर हम क्रिएट करते हैं, अ, डिविजिबल प्रॉफिट्स से। तो डिविजिबल प्रॉफिट्स में जनरल रिजर्व आता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आता है, और एक हमने नया रिजर्व के बारे में डिस्कस किया, that is dividend equalisation reserve. तो डिविडेंड इक्विलाइजेशन रिजर्व भी हमारा क्या होगा, डेबिट होगा। ये तीनों रिजर्व हमारे डेबिट होंगे। अगर एक रिजर्व लेंगे और उतना पैसा है हमारे पास तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। टू हमारा एंट्री होगा to C R R account. This will be your step number three and your step number fourth will be your final step and that will be for payment which is also called as settlement. तो ये हमारा एंट्री होगा सेटलमेंट का। काफी सिंपल एंट्री होता है, preference share holders account debit, preference share holders account debit to bank account. तो हम क्या करेंगे, हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को यहाँ पे पेमेंट कर देंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा एक कैलकुलेशन आता है जब आपका नॉन ट्रेसेबल का कंसेप्ट आपके पेपर में आएगा। तो आज हमने सिर्फ बेसिक बेसिक चीजें ही सीख ली है और ये जो चार एंट्रीज है इसके बाद हमारी कुछ बेसिक एंट्रीज आती है, जैसे कि आपकी एक एंट्री होती है फ्रेश इशू की। मैं आपको पूरे स्टेप ही लिखवा देता हूँ कितनी एंट्रीज आ सकती है।
पहली एंट्री आपकी होती है फ्रेश इशू की, फिर आपकी एंट्री होती है इन्वेस्टमेंट सोल्ड की, जब हम इन्वेस्टमेंट को बेचते हैं। देखो कैसे एंट्रीज होगा, कैसे अमाउंट आएगा, धीरे धीरे आगे जाएंगे, वरना एक ही वीडियो काफ़ी एक एक घंटे का बन जाएगा और उतना फिर नॉर्मली लोग देखते नहीं है। और अब अगर अभी तक आप ये वीडियो देख रहे हो तो नीचे सिर्फ एक लाइक का बटन दबाइए, उससे क्या होता है यूट्यूब एल्गोरिदम में ये वीडियो अच्छा है, लोगों को इससे सीखने मिल रहा है, ऐसे यूट्यूब एल्गोरिदम इसके बेसिस पे प्रमोट करता है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इसका बेनिफिट मिल सकता है। इसीलिए आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और subscribe तभी करें जब आपको ये लगता है कि ये वीडियो से आपको कुछ सीखने मिला है, प्रोडक्टिव चीज़ें आपको इसमें से मिली है। नंबर थर्ड, इन्वेस्टमेंट सोल्ड के बाद हम क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट सोल्ड के बाद हम हमारे स्टेप्स करेंगे, जो है आपका स्टेप नंबर वन, जो अभी मैंने आपके साथ बात की। स्टेप नंबर वन क्या था हमने अभी पढ़ लिया। स्टेप नंबर वन होता है रिडम्पशन ड्यू का, ठीक है। फिर हम जाएंगे हमारे स्टेप नंबर टू में। स्टेप नंबर टू क्या होता है हमारा, स्टेप नंबर टू होता है हमारा एडजस्टिंग प्रीमियम। फिर step number four, step number three क्या होता है हमारा, स्टेप नंबर थ्री होता है क्रिएटिंग सीआरआर। फिर स्टेप नंबर फोर क्या होता है हमारा, स्टेप नंबर फोर और जर्नल एंट्री नंबर सिक्स क्या होता है, पेमेंट। पेमेंट बोल सकते हैं या आप उसको सेटलमेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये चार एंट्रीज कोई भी क्वेश्चन आ जाए, दिस एंट्रीज आर कंपलसरी, ये एंट्रीज आपको करने ही पड़ेंगे कोई भी क्वेश्चन रिडम्पशन का आ जाए। और ये सारी एंट्रीज एक दूसरे को रिलेटेड करती है, तो इसलिए इसमें एक मिस्टेक दूसरे मिस्टेक से के साथ लिंक हो जाएगा। यहाँ पे अगर कुछ मिस्टेक किया तो वही इधर जाएगा, वही इधर जाएगा, वही इधर जाएगा। नेक्स्ट है, कभी-कभी आपके क्वेश्चन में एडजस्टमेंट्स आता है और ये एडजस्टमेंट्स आपके क्वेश्चन में होता है ऑफ बोनस शेयर्स। तो बोनस शेयर्स में भी दो एंट्री होती है। तो बोनस शेयर्स में जो पहली एंट्री होती है उसके लिए हम प्रोविजन करते हैं, तो हम उसको कहते हैं प्रोविजन फॉर बोनस शेयर्स, ठीक है। कैसी एंट्री होती है, क्या एंट्री होती है, सब चीज़ें बताऊंगा। नेक्स्ट हमारी जो एंट्री होती है that is for issue of bonus shares, ठीक है। कौन सी एंट्री होती है, इश्यू ऑफ बोनस शेयर्स। ये जितने भी मैंने स्टेप लिखे हैं ये आपके पास स्टेप्स को लिख के रखे आप और ये स्टेप्स को ही रिवाइज करें, because redemption of preference shares का कोई भी क्वेश्चन आ जाए इन स्टेप्स के अलावा वहां पे कोई एंट्री होना ही नहीं वाला है। लेकिन ये एंट्रीज कैसे करना है इसके लिए आपको बेसिक चीज़ें आनी चाहिए और वो है कैलकुलेशन। अगर कैलकुलेशन आपको आता है तो ये चीज़ें आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे और इसका फुल मार्क्स आपको मिल सकता है। ये चैप्टर जितना डिफिकल्ट लगता है उतना है नहीं, बहुत ही सिंपल है। अगर वो सारी चीज़ों के ऊपर आप फोकस करोगे तो it will be very much easy for all of you to score more marks in this chapter and you can easily solve the balance sheet also.
तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इसको अभी हम प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ भी सीखेंगे, सो छोटे छोटे पॉइंट्स को सीखेंगे, फ्रेश इशू कैसे लिखना होता है, जर्नल एंट्रीज में कैसे अमाउंट्स आती है। तो अगर आपको अभी तक ये वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो अभी आप वीडियो को subscribe कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कर सकते हैं। और इसी तरीके के रिविजनरी वीडियोस के लिए चैनल को subscribe कर ले और जुड़े रहे चैनल के साथ, ताकि आपको एग्जाम से पहले जो रिवीजन चाहिए वो वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। Thank you very much. Next session में मिलते हैं with some practical type. Thank you all of you, bye bye, take care.